नमस्कार दोस्तों आज के इस एपसोड में आपका स्वागत है अधिकांश लोग Google को दुनिया के सबसे स्वरवाधिक रूप से इस्तिमाल के जाने वाले सर्च इंजन के रूप में जानते हैं यह एक दिन में करीब तीन अरब से अधिक होजों का समालता है एक वक्त में इंग का हिस्सा बना उस वक्त और भी बहुत सी कंपनिया जुड़ी इससे गूगल को अन्नी कंपनियों के लिए अधिक आटोमेशन प्रणाद करते हुए इंटरनेट सेवा वेवसाया पर अधिक ध्यान देने में मदब में इससे अल्फाबेट को अजीब अद्बुद और आश्चेरे दर्यक्त परियोजनाओं पर पूर्णी रूप से ध्यान केंदरित करने में सहायता में जिनके बारे में हम इस वीडियो में आप से बात करेंगे गूगल डीप माइंड जिस तरह से इसके अल्गोरिदम्स बने हैं वे ही इसे अन्य अर्टिफिचल इंटेलिजन सिस्टम से अलग बनाता है दीप माइंड के अल्गोरिदम्स समानने हैं जो कि इसे एक काम में ध्यान देने के बजाए विभिन्न कारियों में एक साथ अच्छा प्रदर्शन करने के लायक बनाता है या अनुठी छमता इसे इस काबिल बनाता है कि कैसे अटारी गेम्स खेलें या 3D मेज कैसे सॉल्ट करें दीप माइंड 2014 की शुरुवात में गूगल द्वारा अधिकरहन किया गया था या आज तक का गूगल का सबसे बड़ा योपी अधिकरहन था प्रोजेक्ट लून इन हीलियम से भरे गुबारे गूगल एक्स द्वारा लगभग 13 मील की दूरी तक पहुचाने के लिए डिजाइन किये गए हैं कमर्शल विमानों से लगभग 2 गुना आकाश में जाने के बाद गुबारे आकाश से बीम इंटरनेट सेवा को उन जगों तक एक विश्वसनी और लागत प्रभावी तरीके से प्रदान करते हैं जिन्हें इसकी कमी हैं याद रखने लाएक बात यहा है कि 4 दिसंबलग 3 अरब लोग अभी भी ऑफ लाइन है Smart Contact Lenses वास्तों में एक Alphabet Company द्वारा डिजाइन किये गया लेंस आपकी डिस्टी को सही करने के अलावा और भी बहुत कुछ करने की शमता रखते हैं विविन सेंसर से सुशजित वे आपके सिस्टम में glucose इस्थर को माप सकते हैं साथ ही पता लगा सकते हैं कि क्या आप बिमार हैं इस चरह एकत्र किया गए डेटा को आगे की प्रक्रिया के लिए एक मुबाइल डिवाइस या लेपटाप को ट्रांसवर किया जा सकता है Lens को स्वयम को कोई बहरी शक्ती स्रोट की आवश्रेक्ता नहीं होती है क्योंकि जिन सभी उर्जा की आवश्रेक्ता होती है उनकी सतह पर सौर कोशिकाओं द्वारा प्रदान किया जाएगा प्रोजेक्ट स्काइबेंडर स्काइबेंडर एक इंटरनेट सिगनल प्रदान करने वाला सोलर ड्रोन है जो 5 साल तक हवे में रहने के लिए तयार है उस समय के दोरान वेकेवल 5G इंटरनेट ही नहीं उपलब्द कराएंगे बलकि आवश्रेक्त होनी पर हवाई तस्वीरें भी ले सकते हैं जो उन परिस्थितों के लिए सहीं बनाते हैं जहां निगरानी और संचार अत्यन्त आवश्रक्ता है जैसे प्राक्रितिक आपदाएं या खोज और बचाव अभिहान ड्रोन प्रोजेक्ट गूगल एक्स द्वारा चलाया जाता है गूगल जेनोमिक्स गूगल एक्स द्वारा संचालित एक और प्रोजेक्ट गूगल जेनोमिक्स विज्ञानिकों और सोध करताओं को विशाल मात्रा में डेटा पर वर्चुल सिमुलेशन को इस्टोर करने खोजने और चलाने के शक्चम मनाता है गूगल सर्च और मैप्स को पावर करने वाली समान तकनीकों को उप्योग करके संगठीत देटा को छेड़ चाड़ किया जा सकता है जो की गूगल जेनोमिक्स को एक मजबूत विज्ञानिक उपकरन बनाने बड़े जटिल सेट्स की सूचनाओं को साजा करने और साजा करन की सब्चम बनाता है यह सिर्फ उन प्रोजेक्ट का एक चैन है जो मैंने सोचा कि सबसे अनूठे और जिल्चस्प है आपकी पसंदीदा अलफावेट प्रोजेक्ट कौन सी है आपको क्या लगता है कि वह अगले कौन से खबर के साथ सामने आएंगे मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं ऐसे ही रोमांचक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको और कौन से टापिक पर वीडियो चाहिए धन्यवाद